मंगल धिलोन चैनल, एक ऐसा चैनल जो आपका जीवन बदल सकता है, जैसे अब तक बहुतों का जीवन बदल चुका है, मंगल धिलोन चैनल. नमस्कार आदाब सस्रियकाल, तन गुरु नामिक, तन रंकार, तन गुरु पिता उंखाराजी महाराच. गुरू प्रेमियो रब भगवान से मेरी बाते माइक कन्वर्सेशन विद गौड रबनाल मेरी अंगला इस रंकला में ये एपिसोड नंबर 63 होगा 63 इसे पहले एपिसोड में मैंने जिकर किया कैसे प्रभुजी ने मुझे लिखित रूप में ये मेरा मारदर्शन किया कि वो सफेद रंगी कुर्सिया अपने दफ्तर में मत रख साथ वाले वहन वाले स्थान में जाएं गैरे जाएं उसमें रख ले जब ज़्यादा मुनश्य आ जाएं तो रख लेना और ना इनको वहां रख अब उसका कोई रीजन होगा कोई लॉजिक होगा जिसके वैसे उन्होंने मुझे ये निर्देश दिया और मैंने जो भी निर्देश आता था उसको मैं फालू करता था विदाउट इवन थिंकिंग विदाउट आसकिंग एनी क्वेशिन क्योंकि मैं उससे पहले बहुत सारे सवाल कर चुका था बहुत अटक चुका था अड़ चुका था लेकिन यहां तक आते आते तकरीबन मामला साफ हो गया था वही जो मैंने का था उन्होंने तकरीबन 6-7 पेज का उतर दिया था 6-7 पेज से मेरा मतलब है कि वो आते थे जब उनकों प्रिंट आउट निकाले उनके तो वो 6-7 पेज पे आया उसका फॉंट काफी साइस बड़ा था तो इसलिए अगर बारीक फॉंट में अगर आप उसको करेंगे और पूरे पेज पे करेंगे तो शायद तीम पेज होंगे या दो डाई पेज में भी आ सकता है तो इसे कांटिन्वेशन में मतलब मैंने पहले भी यह जिकर किया कि जैसे कोई बहुत कंसर्ण पिता हो जिसको तुमारा बहुत फिक्र हो तो कैसे एक एक चीज अब देखें यह जो कुछ भी हमें बता रहे थे मुझे नहीं लगता है कि उनको जरूरत थी लेकिन जैसे मैंने कहा बार-बार भावना का भुखा है मेरी भावना को देखके मुने प्रेम को देखके मेरी भाव वेवलता को देखके जैसे मैंने कहा कि हम मैल एकठी कर लेते हैं पता नहीं कितने जन्मों से चले हुए हैं तो फिर जो आपके गुण होते हैं वो दब जाते हैं उसमें और जो दुरगुण होते हैं जो बुरे गुण हैं आपके जो बुराईय हैं वो उस पर कब्जा कर लेती हैं तो कई बार आपने देखा होगा एक आदमी बहुत दारू पीता है, मांस खाता है, लेकिन दिल का बड़ा अच्छा है, कितने ही मित्रों के बारे में जिनके नाम पुराने उस वक्त के नाम, यानि सदियों पहले के नाम, प्रले से पहले के नाम, बताये उन्होंने, और कहा, क यहां उन्होंने, जो वो मुझे गैरेज में रखने के लिए के लिए करसियां वगरा, सफेद रंकी, जो प्लास्टिकी करसियां थी आफिस में, तो आगे उन्होंने लिखा, कि हम लोग घर में चीज़ें ले आते हैं अक्सर, हम सब का ये हाल है, और मुझे तो, जब ने फ करावा भी कुछ फंक्शन में लोग मुझे बुला लेते थे, कभी कहीं चीफ गेस्ट के तोर पे बुला लिया, कभी कैसे बुला लिया, तो कुछ टॉफिस वगरा देते रहते थे, तो एक इसी फंक्शन में मैं गया, वहां उन्होंने मुझे एक नटराज की मूरती, वहां से मुझे लिखी तुरूप में आया, कि बेटा, तुम्हारे या नटराजी विराजमान है, तो उनको बेटा सही स्थान पे रख, मतलब ये था कि हमने तो उसको एक डेकुरेटिव पीस समझ के रखा हुआ है, हॉल में रख दिया, जैसे आम तोर पे सब लोग रख द दिया, प्रणाम किया और माफी मांगी, अब ये एक माध्यम है, उसके माध्यम से प्रणाम तो आप नटराज भगवान कोई कर रहे हैं, ये एक जरिया है, उनको प्रणाम करने का है, बहुत सारी लोग मुर्ति पूजा के खिलावें सिक्रिजम में, ये अलाउड नहीं है, इसलाम में ये अलाउड नहीं है, इस पर भी कभी आएंगे, ये एक अलग विशे है, तो फिर आगे लिखा, कि जिस लकड़ी की चीज़ पर तुने नटराज जी को रखा हुआ था, वो तूटी वही है, उसे निकाल दे उसके जिए कोई और लेके आ, तो हमने वो भी निका दिया, मेरे दफ्तर में उसको कारिच शेतर बोलते थे, जिसा मने पहले भी बताया, तो अपने कारिच शेतर में तुने उस लकड़ी की वस्तु को साफ किया, या ये टेबल था, इसको मने साफ किया, इसमें जितनी भी वस्तुए हैं, उनको अंदर रख, जैसे मने पीछे बनवाया बाद में, तो सब ट्रॉफी, सब कुछ पहले बाहर पढ़ाया था, सब अंदर रखा, बुक्स वगर, हलांके था, लेकिन काफी बाहर भी पड़ी रहती थी, कि उनको अंदर रखा और जो चीज़ें, काम नहीं करती हैं, उन सब को निकाल दे, बहुत सारे, हमारे की अच्छी तरह देख भाल की, बहुत अच्छा है, ऐसा ही किया कर, अब ये, उस दोरान, क्योंकि मैंने बार बार कहा ने, कई दिनों के बाद में, हमको एकठा उतर आता था, बल्क में, तो जो हफते में, दस दिन में घटा होता था, तो उसके बारे में सारा उत्तरम को आ कि मैं कहीं भी हूँ, मैं तुझे देख सकता हूँ, सुन सकता हूँ, तो फिर बात ही खतम हो गई, और वहां से बैट के भी हमको कुछ भी संदेश भेज सकते हैं, लेकिन यहां, जो माध्यम की बात उनोंने की, कि रूपा के वारताला प्यंतर जो खिलोने तुमारे पास थ से तुमकु मैं भीजता था, इस पर भी मैंने बात में क्या क्या किया, मैं बताउंगा, जब मुझे यह पता लगया कि यहीं से, इसी में से उतर देते हैं, तो इसका मतल़ है यहां आते हैं, तो प्शू की दो और लोग उन जो बी हमसे बन पढ़ता है, क्योंकि जो हमारे हाँ सिवादार हम हो तो आते जाते रहते हैं भागते रहते हैं तो फिर हम लोंगों खुद ही कोशच करें बिए मैं तो उनके साथ में वेस्त हो जाता हूं ये तो पनी पिला चाय पनी पिला और जो भी साथम हमारे पास दोनों था तो करना कि बहुत अच्छा किया बेटा ऐसा ही किया कर अब इससे हम सब को एक संकेत मिलता है एक निर्देश मिलता है कि जब भी हमारे घर में कोई महमान आए दो कि यह पराने बज़रु कहा करते थे अब यह वहां से री कंफर्म हो रही है बाते हैं तो हम सब को इनकी तरफ ध्यान देना चाहिए जो दीदीरे खत्म होता जा रहा है उनकी देखभाल करनी चाहिए जो भी हम कर सकते हैं उनको आदर देना चाहिए जो भी हमारे घर पे चल के आए आजकर हालात बदल गए हैं लोग मतलब घर में जगड़े हो जाते हैं बिरकुटी तन जाती है माथे पर जो है ना सिलुटे आ जाती है कि तेओरियां उसको बोलते हैं हमारे पंजाबी में कि ये कैसे आ गया ये क्यों आ गया नहीं तुम अपना फर्ज निभाना जो तुम्हारे पास है जो बन पड़े लेकिन और कुछ नहीं तो उनको मुस्खरागे तो मिलना अगर वो आपकी घर पे आ गए है जैसे कहते हैं महमान जो है भगवान का रूप होता है तो ये मुझे वहाँ से निर्देश आया आगे उन्होंने अगले पेराग्राप में जो लिखा वो बहुत कमाल था मेरे जिन लोगों के साथ में समंद रहे उन्हें कहा कि मेरी इन्वाल्मेंट्स रही मैं तो शादी करना चाहता था लेकिन नहीं गरबर हो गया उसके बाद ने मेरा एक दोर आया जिसमें मैं फरस्टेट हो गया बड़ा सिर्फ डिस्ट्रक्टिव रह पे चला गया मतलब ये के जैसे शेर भी मैं लिखता था तो सद्मा सद्मा और सद्मे की बाद फिर सद्मा तेरा करम है तुन्हें जो भी दिया अससे दिया मेरे दुश्मन की ये तारीफ है ये गो जब मुझे قतल करता है तो خूद भी सात मरता है इस तरह की शिरएशारी वही जिसम वही जाँ वही रंगत लेकिन जरा सी नजर क्या बदली कि सब बदल गया तो ऐसे मैं लिखता रहता था ड्रिंक करता था फ्रस्टिटिड था उनके जाने से चलो एक वहम तो निकला अनाम कुछ और थे वो हम जिन्हें अपना खुदा समझा किये मतलब एसे बैटेबैची लिखता रहता था फ्रस्टिटेड था कि दोकरी मिले मुझे मिरी वफादारी जितनी मैंने की जितना मैं बहुत अपने चरितर को मांगता था जो संसकार में इसमानी मुझे दिये थे तो उनको बचाने की कि मैंने भरपूर कोशिश की लेकिन बचा नहीं पाया तो अब पीने खाने लग गया तो और कुछ लेडी जो मैंने पहले भी जिक्र किया स्टूडियोज में या कि शूटिंग में या किसी पार्टी में मिलती थी नंबर वगरा एक्षेंड कर लेती थी और फोन करना शुरू करती थी और कमाल की बात ये थी कि मैंने कभी भी मेरा इश्वर साक्षी है मैंने कभी भी फरस्ट टेप नहीं लिया मैंने इनिशियेटिव नहीं लिया उसमें आप मेरी एगो कह सकते हैं मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट कह सकते हैं या ये भै कह सकते हैं कि सा उन लड़की नहीं पहल की तो अब वो नमबर अगरे शेंग कर लेते थे फिर फोन करते थे और कभी मैं ड्रिंक के बैठा हूँ तो मैं पीजी रहता था वाकोला में सांटा कुरूज इस्ट में है ये जगे तो कुछ लोग कुछ ऐसी लेडिस थी लड़कियं थी जो मेरा मज़ा को रहने लगए लगए क्योंकि मैं फिर कहीं में कहीं बात करता था च्रित्र की और मतलब जिससे मैं शादी करूँगा तो जो मैं टर्विंग पॉइंट की बात करूँ जहां से मैं बिगड़ा और बहुत सेल्फ डिस्ट्रक्टिव रह पे चला गया भटक गया वो मेरी जो पुरुशत तो है मेरी जो मरदानगी है उस पे कमेंट पास करने लग जाती थी कि हमको संदे है कि तुम नौजवान हो खुबसूरत हो सब कुछ और तुम्हारी बातें किस तरह की है यनि तुम हमें उम्र उनको एक नौर करता कि ने की तरीके से टालता था कि नहीं भाई मैं इस गलत रह पे नहीं जाना चाहता हूँ ठीक टाक अच्छे घरों से थे अमीर घरों से थे सब कुछ था उनके पास ना सोने पे सुहागा होगा बुद्धिया आपकी ब्रष्ट है और उनका पहरा उनका जोर चलेगा आपके उपर और ऐसे ही मैं उनका शिकार हुआ तो उसके बाद तो फिर एक भटकाओ का दौरा कई साल तक नहीं समल पाया मैं ऐसा नहीं है कि मैं दिम्नात इसमीं कोई शूटिंग किया है उसमें लगे हुए अपना करें लेकिन पहले जो मैं आवाइड करता था जो बच्टा था उँ मैंने बंद कर दिया था मुझे लगता था कि जब मेरे भागी में ऐसा है जब मेरे साथ ऐसा हुआ है ईश्वर ने ऐसा मेरे साथ क्यों किया एक नाराजगी थी जिसे मैंने पी के ईश्वर से ज़ड़ा करता था गाली गराज़ करता था मेरे तमाम शिक्वे गिले थे ईश्वर से और मेरे अपने तमाम तर्क थे लाजिक थे तो अब वो तमाम नंबर रहे میरे پاس تو آگے نمبر جو ہے اس فون سے دوسرے فون میں دوسرے فون میں ایسے میرے فون میں پڑھے رہے بے شک ان سے سمند ختم ہو گئے پھر کبھی نہیں ملے وہ ایک دور آیا وہ ختم ہو گیا لیکن وہ نمبر پڑھے رہے مجھے اس کا احساس بھی نہیں تھا Even کچھ ایک گل فرنڈز میں جو تھی سب کے ساتھ میں سمند ہوئے گل فرنڈز سے مطلب جو آپ کی فرنڈز بن جاتی ہیں انڈسٹری میں अब उनके क्या नजरियात थे मुझे नहीं मालूम है हाला कि बाद में मुझे पता चला कि हाँ उसका नजरिया ये था एंगल ये था लेकिन मैं फिर मतलब वही जो एक बेसिक्स भाव आपका वो रहता है कि मैंने कभी पहल नहीं की तो उसके चक्कर में बचा भी मैं कई बार खैर तो यहां जो मुझे लिख के आया ये मैंने भून का इसलिए दिया आपको कि जब वो लिख के आया मुझे और मैं उसको सीधे बताऊंगा तो एक दम से जो हमारे दर्शक हैं वो पता नहीं क्या क्या सोचने लग जाएं इसलिए मैंने नहीं बताया कि इस तरह का माहौल रहा था वो नंबर थे तो आगले पराग्राप में लिखा हुआ गुरू पिताओं का राजी महराज ने लिखके बेजा हुआ कि बेटा तरह वारतालाप यंत्र में जितनी भी दुष्ट इस्तरियों के अंक हैं वो सब निकाल दे जैसे हम ने का ये खराब चीज़े निकाल दे ये निकाल दे वो निकाल दे वो तुटूची लखडी की निकाल दे ये कुर्सियां निकाल दे तो अपने वारतालाप यंत्र में जितने भी दुष्ट इस्त्रियों के अंख हैं वो भी निकाल दे एक आगे लिखते हैं एक बाहरी दुष्ट इस्त्रि का अंख मैंने निकाल दिया है उसका फेस्बुक से भी मैंने निकाल दिया है अब मैं ये सोचने लग गया कि मतलब ये किसकी बात करें है तो किने लगी वो जिसका संदेश आने पे तू बहुत खुश हुआ था जो इस तरी इश्वर को याद नहीं करती जिसका दूर दूर तक इश्वर तक कोई सम्मंद नहीं है वो तरी वारताला प्यंतर में क्या कर रही थी मैंने उसको निकाल दिया इसके लिए मुझे च्वा करना तब मुझे याद आया अलांकि मैं संग रहिया कि ये अद्रेश शक्तियां जैसा मैंने पहले भी कहा थे कुछ भी कर सकते हैं लेकिन नियम में बंदे हुए हैं उस मालिक के निजाम में उसके सिस्टम में बंदे हुए हुएं से बाहर दें जाते तो क्योंकि मुझे बिना बताए उस इस तरी का अंक फेस्बुक से भी उसकी आईडी गायब कर दी जो फ्रेंड बनी हुई थी क्योंकि उसने मुझे मेसंजर के जरी हमने कॉम्निकेट किया था और फोन के अंदर से भी उसका नंबर उसने नंबर अपने भेजे थे मुझे तीन-चार नंबर थे तो वो निकाल दिये यह मुझे बता कि क्योंकि मुझे नहीं बता है मुझे आगया नहीं तो शमा याचना देखिए कितनी बड़ी बात है जिनके हम बच्चे है जिनके दम से हमारा वजूद है फिर भी वहां सिस्टम ही है कि उन्होंने मुझे कहा कि मुझे शमा करना अब यह कौन इस्टरी थी यह एक फरिडर थी किसी इन्वेस्टी में बहुत अच्छी पॉजिशन में हाइस्ट पॉजिशन में थी वो और यहां से लोग अक्सर कहते रहते हैं कि किसको कनेड़ा जाना है अड्मिशन लेनी है तो मुझे लगा यार वो कहीं काम आ सकती है और उसको मैं मिला था यहां चंडी गर में पहले बहुत पहले तो उसके बाद में उसका नमबर मुझे बुन गया अचाना कि एक बार उसका मुझे मैसेज आया जो इन्होंने लिखा उसमे कि जिसका संदेश जानिपे तो बहुत खुश हुआ था बहुत खुश हुआ था और वाकई ही मैं बहुत खुश हुआ था जो उसका आगे मैं दोड रहा था कि इसका मुझे नंबर आगे है तो मैं किसी दो Minis के की मदद कर सकूँआ लेकिन वो कैसी है ये तो प्रवजी को मालूम था और मुझे ही मालूम था तो कि उसने मुझे कुछ ऐसी बातें की थी उससे पहले जिससे क्लियर था तो अब इन्होंने फेस्बुक से उसको ढूंटा रहा मुझे किसी उसमें था कि रहे कुछ किसी कार्वज में उसको मैसेज करना था तो मुझे यादा जिए इन्होंने यहां लिखा हुआ था कि छोड़ोन निकाल दिया और वो वाकई ब्रिंग करती है नौन विज़ खाती है और इश्वर का नाम नहीं लेती है हलांकि बहुत बड़ी उंची पोजिशन में है लेकिन उनके दरश्टिकून से तो दिश्ट इस तरही है उसका मेरे वारताला प्यांतरवी यानि मेरे फोन में कोई काम नहीं है उनने निकाल दिया मैं उनकरे नहीं है उनका धन्यवादी हूँ मुझे बचाया उन्होंने हो सकता है आगे कुछ और करबोर सकती थी उसके बाद आगे लिखा उन्होंने अब यह सिद्ध होता है कि वो सब कुछ उनको मालूम है वो सब कुछ देखते हैं यानि जब मैं उसका उससे बात हो जाने के बाद उसके नंबर आ जाने के बाद में चैट हो जाने के बाद में मैंने उसका नंबर सेव किया था तो मैं कुछ दिद्ध मैं खोशतर हुआ ही था निश्चित रूप में खुब हमने बातें की जब फोन भी आ गया फोन पे की बात ये कि उनको ये बात पहले की ए दो हजार अथारा में या दो हजार उनिस की शुरॉआत में ये मुझे और इसका मतलब है कि सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है हर चीज रिकॉर्ड हो रही है अब उसमें आगे लिखा कि एक और इस्त्री ये शायद लड़की लिखा था जिसे तुम अपने चित्रकार में लेना चाहते हो हम लोग फिल्म जो शहादत प्लैन कर रहे थे उसके लिए हम लोग तरह तरह जो लोग हम मिलते थे तुम देखते रहते थे कि एन मौके पे हवड़ा दफ़री नहीं हो कि बड़ी प्रेशर हो हमारे उपर के कास्टिंग कर दी है तो साथ साथ में देखते रहते हैं और अगर सही तरह के किरदार बिफिटिंग जो स्रोल में सूट करेंगे और मिल जाते हैं तो भी साथ में देखते रहेंगे तैयरी करते रहते हैं इस तरह कि हमारी कोशिश थी तो कि लिए वो एक लड़की जिसको तो अपने फिल्म कार में लेना चाहता था सम्टिंग लेने की तरी योजना थी जो अपनी जो माँ बेटी दोनों आती थी तेरे पास नाम तो याद होगा तुझे तो एक माँ बेटी थी वो मुझे मिलने आते थे चंडीगड में जब भी कभी माँ आता था वो मुझे ऐसे एक होटल में मिले थे हमारे कुछ अनराई में तर आये हुए थे और एक सिंगर आये हुए थे तो वहाँ स्टेज पर वो आए और वहाँ जब हम लोग बाद में बैटे हुए थे तो माँ बेटी बैट गी और वह सब लोग तारू पी रहे तो मुझे बड़ी एरान हुए कि इसकी बेटी सुन्दर है बहुत यंग थी लड़की में अखलाव 18 साल की होगी तो यह इसको क्यों लेके ऐसे शराबी में गुम रही है तो इस तरह से बाचीच चली उनके साथ में उन्हें ने मुझे कहा कि मा अपनी बेटी की है तो हमने का देखेंगे अगर हम लोग कुछ करते हैं तो आपको ले लेंगे तो उन्हें ने मुझे मिलना शुरू कर दिया कई बार मिले above ङते उनके बारे मुझे थकर कर रहे थे नाम तो याद होगा तुझे और मैं सोच तरहे कौन माँ बेटी तो मुझे याद आ गया कि येस ये उनके बारे में बात कर रहे हैं तो उसका अंक भी निकाल दे उसका उन्होंने अपनी आप निकाल दिया ये जो माँ बेटी आती है इनका भी निकाल दे फिर आगे लिखा और वो जो तुझे मिलने आई थी 301 में 301 मेरे दफ़ता का नंबर है दिल्ली से बहुत छोटे कपड़े पहने हुए थी अर्ध नगन अवस्था में जिसने तुझे अपने अंग ढ़कने के लिए वस्त्र मांगा था जो नीचे बैट गई थी उसका अंक में निकाल दे मैं गाड़ ओ मैं गाड़ ओ मैं गाड़ इस एपसलिटली अनबिलिवेबल ये बात है कोई मेरा ख्याल वही 12-13 की बात होगी है 2012-13 की बात होगी या 14 की ऐसे कुछ होगा और 2018 या 19 में मुझे वो लिख रहे हैं ये एक्जेक्टली ऐसा ही हुआ था एक महतरमा है वो मौडलिंग भी करती है और थौब अन्हें आक्ट भी किया है वो बंबे आई थी और मुझे मिलने आई आई आफिस में और इतने शौट कपड़े पहने हुए थे कि उसको देख के मैं बहुत अंबर्स हो गया और क्योंकि वो दिल्ली से थी तो यहां आते ही आदमी आटो टैक्सी जो भी मिल जाए ले लेता है तो वो आटो में आई तो मुझे बहुत हहरानी हुई कि अरे भाई जब आपने आटो में बैठके आना है तो फिर आपने ऐसे कपड़े क्यों पहने तो कहले कि बस मैं अपना confidence increase करना चाहती हूँ यह भी मारी बास समझ में नहीं आई तो वो बैठने के लिए जगा देख रही थी अगर वो कुरसी पर बैठती इतने short उसने कपड़े पहने थे इतने short उसने कपड़े पहने थे it was uncomfortable good looking girl, very good height सब कुछ बढ़िया था लेकिन यह तो मैं देखके अरान हो गया और very well educated अब क्या सोच है, क्या नदरिया उसका तो उसने गाया, मैं वो देख लेजाए कहां बैठी तो नीचे एक हमारे गदा सा था चोटा सा जिस पर बैठ की मैं पार्ट किया करता था प्रेयर करता था तो किले लेकि मैं इसमें बैठ जाती हूं पर जो कबड़ा मिल जाएगा तो डॉक्टर अजिनी में अपना सकार्फ दिया उसको तो उसनी ढखा और ढख के पर वहां रिवरिब्र कर दुकार्ड होता है। हो फाइल रिटीम हो जाती है वपर दर्शी हैह। हो कुछ भी देख सकते हैं कितने जन्म ने कहाँ कहां हमने क्या किया है तो कुछ सानों की भा थी। तो जैसे मैं ने कहा तो उस व्क्ट पे इस निकला क्तेर है लो थूब हो कि अंक तरे या जिन से तरे कोई समंद रहे हैं किसी भी तरह के उन सब के अंक निकाल देना बेटा इससे जो दुष्ट आत्माएं हैं दुष्ट शक्तियां हैं नेगिटिव फोर्सेज हैं वो तुस्से दूर रहेंगी और पवित्र शहीद सिंगों का तुझे आशिरवाद म ऐसे देख देख के सारा दिन मैं लगा रहा है धूने नहीं क्यूंकि मेरे फोन में करीब नौ दस आजार कॉंटेक्स हैं दुनिया वर के लोगों के कॉंटेक्स हैं तो उन्हें बड़ा मुश्किल था कैसे डूनू तो उनको मैंने निकाल दिया और पिर आखिर में अब मैं जा रहा हूं हरियों बेटा इश्वर तुम्हारा भला करें ये करीब पांच-छे पेज़े में साथ पेज़े में मुझे उत्तर आये थे अब अगीन जो मैंने पहले कहा था कि इसका ओचित क्या है आप लोगों से शेर करने का जैसा मैं बार बार कहता हूं कुछ लोगों को कि ये हैरानी है कि ऐसे कैसे हो सकता है कुछ लोग नहीं मान पा रहे है कोई बात नहीं तो उन्हें कहा था कि लोग विश्वास नहीं करेंगे लोग से मतलब जादातर लोग विश्वास नहीं करेंगे तो करना चाहता है लोगों का मार धर्शन संसार का मार धर्शन चित्र बढ़ाना चाहता है लोगं को बताना चाहता है बता सकता है आगया है लेकिन लोगं को विश्वास नहीं आएगा तो अभी भी कुछ लोग इस तरह के प्रश्न करते रहते हैं वह अपना दिमाग के गोड़े दोड़ाते रहते हैं कि ऐसे कैसे हो सकता है तो आते रहते हैं से स एमे का कोर्ट समझ में नहीं आएगा उसकी वह वस्ता नहीं है उसने वह कर्म नहीं किये हैं खैर तो यह सब कहने का मतलब क्या है कि जो जो मेरे जीवन में घटा मैंने किया एक एक चीज पूरी क्लार्टी के साथ उन्होंने मुझे बताई मुझे निर्देश दिये मेरा मेरी गारी ट्रैक से जो उतनी हुई थी उसको ट्रैक पे डाला एक बहुत ही बहुत ही पेम करने वाले कंसर्ण पिता की तरह इसलिए में कहता है तो मेरा रोम गुम रणी है मेरे पास शब्द नहीं है गुरू पिता उंकाराजी का धन्यवात करने के लिए इश्वर का वाह आपके जीवन में भी जिसके भी समंद रहे हैं जो भी इस तरह का शौकीन है गर्फरेंड बनाने का या गैर इस तरह के साथ समंद बनाने का क्योंकि काम तो सबसे उपर और काम ने सब को मार लिया इसने तो रिश्य मुनियों को नहीं छोड़ा देवी देवताओं को नहीं चोड़ा है शक्तियों को नहीं छोड़ा है इस पर जो मैं कभी बात करूँगा जो बहुत ही मतलब विचितरतम है यकीन नहीं आएगा काम को लेखे तो अगर ऐसा किसी के जीवन में है अपनी पतनी के अलावा क्योंकि अगर हमें तरक्की करनी है प्रोग्रेस करनी है प्रो आपको सब कुराफातों से बचना होगा सारा कच्रा निकालना होगा सच बोलना होगा इश्वर सत्य है परम सत्य है और सत्य बोलना इश्वर से प्रेम है सत्य बोलकर भी सत्य परायान होके भी हम इश्वर को पा सकते हैं सत्य बोलना कितना मुश्किल है सत्य बोलते हैं तो करता है ब्रह्म पैदा करता है भटकाता है इसलिए लोगों को जूट जादा पसंद है लेकिन आपने तो अल्टिमेट टार्गेट देखना है इश्वर इश्वरत को प्राप्त करना है तो पहले तो कच्छा निकालिए माफिये मांगिए उन्हें खुश रखिए घर की लक्ष आपके फोन में भी इस तरह के पुरुशों के या इस तरह की इसरीयों के अंक यानी फोन नंबर्ज है तो उन्हें निकाल दीजै विये कुणि जब भी आपका वीक मॉवमेंट आएगा आप ड्रिंग करते हैं या प्लब कप पम में जाते हैं कलब में जाते हैं भी आपको उलजा सकती हैं अपने मकड़ जाल में किसी के माध्यम से वो इस तरी ये वो पुरुश वो तो जरिया मात रहोंगे आपको गिराने के लिए आपको भटकाने के लिए पदभिष्ट करने के लिए तो वो अंक वो नंबर ही निकाल दो मतलब आप उस समस्या की जड़ी खतम कर दो तो कैसे संपर्क होगा और जब कर भी ऐसा मौका आए तो बचता जितना बच सकते हो इश्वर से प्रारतना करना घर से चलते वक्त इश्वर का नाम लेके राहधारी कहते हैं से राहधारी बना के चलना रस्ता साफ हो जाएगा इश्वर साथ होगे शक्तियं साथ में होंगी पांच वार मूल मंतर है गाहितरी मंतर है या और अपने धर्म के मताबिक आपके यहां की संक्त महापुरिश आपको बताते होंगे तो करके चला करें प्राहतना ईश्वर से अल्ला से गाड से वाहिग्रू से करके चला करें और रस्ते में भी भजन सुने गाड़ी में गाने सुनने की बजाए और ऐसे मौकों पे अलर्ट होईएगा अगर कुछ लोंगी बात पकड़ में आई है या कोई ऐसी बात मैंने चुपाने का प्रियास किया हो जिससे आपको तो कोई लाब नहीं होगा लेकिन मुझे नुकसान हो सकता है हो सकता है कहीं मैं ऐसा कर जाओं जहां मुझे लगे अन्य था मेरी पूरी कोशिश है कि जितना जादा से जादा सकता हूँ मैं करूँ ताकि आपका जीवन बदले ताकि आप सही रहा पे आएं ताकि आप भी जीते जी मुक्त होके जाएं और मैं महापुन्न कमा सकूँ यह माकसर कहता रहता हूँ कि जब तक आप दूसरों का भला नहीं करेंगे आपका भला नहीं होगा और महापुन्य कमाने का एक ही तरीका है कि आप दूसरों को किसी भी तरीकी से समझा के मुझा के प्रमान दे के उदारन दे के एक्जामपल दे के हरी नाम से जोड़ दे, अल्ला के वाहिगरू के गौड के नाम से जोड़ दे तो आप महापणने के हकदार हो जाते हैं इसलिए मैं ये रस्ता चुना मैंने इश्वर ने मुझे फिक्रपा की, दया की कि मुझे ये रस्ता उन्होंने दिया, ये रस्ता दिखाया, इस पे चला रहे हैं ताकि मैं देर सारा महापणने कमा सकूँ उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों की बात पकल में आई होगी और आप इसका अनुसरन करने का प्रियास करेंगे और कोशिश करेंगे, कि जीते जी मुक्त होके जाएं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, इश्वर हम सबका भला करें नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, तन गुरु नानक, तन गुरु नानक, तन गुरु नानक, तन रंकार, तन गुरु पिता उंकाराजी महराज मंगल धिलोन चैनल एक ऐसा चैनल जो आपका जीवन बदल सकता है जैसे अब तक बहुतों का जीवन बदल चुका है मंगल धिलोन चैनल मंगल चैनल जीवन बदल सकता है